और भाई सब यह वीडियो के लिए मैंने giveaway रखा है तो यहाँ पर आपने स्क्रीन पर आप देख रहे हो यह 30 बंदे winner बने हैं तो भाई सब आप लोग से request है जिसकी भी इसके अंदर ID है आप लोग शाम में 6 बजे लाइब आ जाना MR के भाई चैनल पे तो लिक आपको comment में description मे में 6 बजे या स्याजना अगर आप online नहीं रहोगी तो आपका जो Google Play का रेडिम कोड हो किसी और को दे दिया जाएगा और अगर अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया तो नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंड बॉक्स में link के giveaway की वह link पे क्लिक करके पार्टिसिपेट करना ह MR की तरफ से MR की निउस में आपका ओपी वाला वेलकम तो भाई सब यहां पर आप लोग पर रिक्वेस्ट आ रहा थी कि हमारे गेम के अंदर कोब्रा MP40 कब रिडन होने वाली है तो यहां पर आपको बता देता हूं और साथ ही साथ में जो हमारा FF टोकन है इसमें बंडल रेडिम कोड लेनी के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में आना है और यहां पर गेम एपन की लिंक मिल जाएगी इसके लिए आपको गूगल पर सरच करना है गेमएपन.com और यहां पर आपको डेशार गूगल प्ले का रेडिम कोड मिलेगा जो कि आप देख सकते हो लाइफ हफता 14 दिन के अंतर अंतर पकड़ लो कि आपको यहां पर मिल जाएगा देखने हमारा एफफ टोकन का बंडल तो बंडल कौन सा होने वाला है वह भी आपको पूरा बता देता हूं तो यहां पर आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो यह रहा हमारा मेल बंडल जो कि आपको एफ टोकन के अंदर देखने मिलने वाला जो कि बहुत यूपी लग रहा चाहिए इसका शर्ट देख लो चाहिए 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 फेस पेंट बंडल मुझे बहुत अच्छा लगा आपको कैसा लगा यह एफ टोकन का बंडल नीचे कमेंड करके जरूर बताना और यहां प हमारे इंडियन सर्वर में तो यहां पे धीरे धीरे जो जो सर्वर में कोबर एंपी 40 नहीं आया यह अपडेट के अंदर पूरा फ्री फायर कर देगा मतलब हर गण जितनी आयती सबको रिटन करेगा तो यहां पे इसकार का भी आने का चांस है लेकिन यह टाइम सबसे पहल कोई भी बंदा बता सकता है कि हमारी कोबर एंडियन सर्वर में कब आएगी यहां पे कोई भी नहीं बता सकता है क्योंकि फ्री फायर का गेम है फ्री फायर कभी आचानक में कोई भी इवेंट लेके आती है लेकिन हाँ जब आने वाली रहेगी तो यहां पे आपका भाई ब पर जो तीज बंदे उन लोग को मैं गूगल पे का रेडिम कोड दे दूँगा जो ऑनलाइन नहीं रहेगा छे वजए मैं उसके बदले किसी और को दे दूँगा तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो हेलफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक् टाइब याज से कर देना